देश की आज़ादी की छिहत्तरवीं वर्षगांठ के शुभ अवसर पर थाना एवं प्रखंड में स्वतंत्रता दिवस पूरे हर्षोल्लास के साथ धूमधाम से मनाया गया। स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर सभी सरकारी एवं गैर सरकारी संस्थानों, सभी राजनीतिक दलों के कार्यालयों, स्कूल, कॉलेजों एवं अन्य सभी शैक्षणिक संस्थानों में तिरंगा ध्वज फहराया गया। इस अवसर पर लोगों ने देश के अमर शहीदों तथा स्वतंत्रता सेनानियों को भी याद किया। अनेक शिक्षण संस्थानों में सांस्कृतिक कार्यक्रमों का भी आयोजन किया गया। स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर जनपद बिजनौर में जिलाधिकारी उमेश मिश्रा ने कलेक्ट्रेट परिसर में आयोजित भव्य कार्यक्रम के दौरान लाइव प्रसारण की समाप्ति के बाद प्रातः दस बजकर पंद्रह मिनट पर राष्ट्रीय ध्वजारोहण किया और तदुपरांत राजकीय बालिका इंटर कॉलेज की छात्राओं द्वारा राष्ट्रगान का भावपूर्ण गायन प्रस्तुत किया गया। तदुपरांत जिलाधिकारी द्वारा उपस्थित अधिकारियों एवं कर्मचारियों को सामूहिक रूप से पंचप्रण की शपथ ग्रहण कराई गई। वहीं स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर पुलिस अधीक्षक बिजनौर नीरज कुमार जादौन द्वारा पुलिस लाइंस में ध्वजारोहण किया गया एवं उपस्थित अधिकारी कर्मचारियों को अपने कर्तव्यों का निष्ठा एवं ईमानदारी से निर्वहन करने हेतु शपथ दिलाई गई तथा सभी को स्वतंत्रता दिवस की बधाई दी गई। स्वतंत्रता दिवस के पावन पर्व पर पुलिस अधीक्षक बिजनौर द्वारा ध्वजारोहण के पश्चात उपस्थित सभी को मिष्ठान वितरित कर स्वतंत्रता दिवस की बधाई दी गई। कोतवाली धामपुर के थाना परिसर में क्राइम इंस्पेक्टर अता मोहम्मद द्वारा ध्वजारोहण किया गया एवं राष्ट्रीय ध्वज को सलामी दी गई। सभी पुलिस कर्मियों को स्वतंत्रता दिवस की शपथ ग्रहण कराई गई। थाने में तैनात सभी पुलिस कर्मियों ने एक दूसरे को मिष्ठान वितरित कर स्वतंत्रता दिवस की दी बधाई। इस मौके पर थाना प्रभारी निरीक्षक अनुज कुमार तोमर, अपराध निरीक्षक अता मोहम्मद, इंटेलिजेंस प्रभारी हरिराम शर्मा, कस्बा प्रभारी अजय कुमार, रानी बाग चौकी प्रभारी Sandeep Sharma, head constable Bhoop Singh, constable Badal, constable Bhajan Singh Diwakar, constable Naveen Chaudhary, constable Arun Kumar, constable Pawan, constable Jai Prakash सहित कोतवाली में तैनात भारी संख्या में पुलिस बल मौजूद रहा।